साथियों जब मैं आहुरुवेद की बात कर रहे हैं तो मैं आज आपको एक बड़ी एहम जानकारी देना चाहता हूँ मैं अपने एक मित्र और केनिया के पुर्वर आश्पती राइला ओडिंगो जी के और उनकी बेटी रोज मेरी का भी जिक्र करना चाहता हूँ रोज मेरी आर यू हेर यह सीज देर रोज मेरी वेलकम टू गुजरात रोज मेरी की घटना बड़ी रोचक है मैं जरूर आपको कहना चाहूँगा कुछ दिन पहले उनके पिता जी मेरे बहुत अच्छे मित्र है वो मुझे ओणिगा जी दिलनी मिलने आये थे रविवार का दिन था और हम भी काफी देर बैटने का ताय करके कई कई लंबे अर्शे के बाद हम दोनों मिले थे तो उन्होंने मुझे कि रोजमरी की जिन्दगी में जो बड़ी मुसीबत आई कि बड़ी एनेक प्रकार से वह भाव भावु खो गए थे और रोजमरी की जिन्दगी की मुसीबत का बड़ा जिक्र करते हुए कि रोजमरी के आँख में कुछ तकलीब हुई थी और उसकी है रोजमरी ने अपनी आखे को दी वो देख नहीं पाती थी आप कल्पना कर सकते हो जिन्दगी के इस पड़ाओं में आखे चली जाए इंसान हताश हो जाएगा निराश हो जाएगा और एक पिता के नाते हैं मेरे मित्र ओडिंगा जी ने पूरी दुनिया को च्छान मारा वो केनिया के बहुत बड़े बरिष्ट नेता थे उनके लिए विश्वा में पहुंचना कोई कठिन काप नहीं था विश्वा का कोई बड़ा देश हैसा नहीं होगा जहां रोज मेरी का उपचार नहीं हुआ हो लेकिन रोज मेरी की आंखों में रोशनी बापिस नहीं आई आखिर कर उन्हें सफलता भारत में मिली और वो भी आयुर्वेद उपचार के बाद आयुर्वेद का उपचार किया गया और रोज मेरी की रोशनी बापस आ गई वो आज देख रही है जब उसने पहली बार अपने बच्चों को फिर से देखा तो मुझे ओडिंगा जी बता रहे थे वो पल उसकी जिंदिकी की स्वनिम पल थी मुझे खुसी है कि रोज मेरी भी आज इस समीट में हिस्सा ले रही उनकी बहन भी आई है उसकी बहन तो traditional medicine में ही अब तो पढ़ा रही है